केंदर सरकार दुआरा लागू की जा रहे हैं तीन करशी कानूनों के विरोध में देश के तमाम किसान जो है लागातार दिल्ली की तमाम सिमाओं पर जो है विरोध परदर्शन कर रहे हैं। पुषी के चलते जिस तरह से किसान संग्षनों ने एलान किया था कि छे फरवरी को पूरे देश भर की बात की जाए वहां पर जो है चक्का जाम किया जाएगा और अगर बात की जाए बारा से तीन बजे तक चलने वाले तीन घंटे के इस चक्का जाम में एमुलेस की बात की जाए बशेज की बात की जाए और तमाम जो जुरूरी शर्विशेज उनकी बात की जाए उनको किसी भी परकार की आई सुविदा नहीं होगी फिलहाल जो है हम मौजूद है एनच 709 पर जो करनाल से असंद मार्ग भी बोला जाता है वहां पर आप देख सकते हैं यह जो चो कि मौनों ने बारिकेटिंग की हुए है पूरे रोड को ब्लोक कर दिया है और अगर बात की जब पीछे भी हम आपको दिखाना चाहेंगे पीछे भी दिखाना चाहेंगे किस तरह से जो है ट्रेक्टर जो है रोड पर लगाया गया है और गाडियां जो रास्ता जो पूरी संक्या में मौझूद है यूनियर के जंडे भी देखने को मिल जाएंगे कप और तिरंगा जंडे की बात कि जाए वो भी यहां पर हम आपको दिखाना चाहेंगे तिरंगा जंडा भी जो है किसान लेकर यहां पर आई है और लगातार जो है क्रशी कानुलों का विरोध कर रहे हैं और हम आपको दिखा दे किस तरह से जो है तमाम तमाम जो अक्षेत्तर के जो किशान वो यहां पर हैं मौझूद हैं कैमरा से होगी मंजीत कैत्वाल के साथ शोहन पोडिया इंडिया 18 गाम डाक्टर से सर्दार शिंदर सिंग हमारे साथ मौझूद हैं जी सबसे पहले त प्रमात्मा देके में बेंटी करना चती बलाद्री दा सब्सक्राइब अधे प्रोग्रम में मोधी यह प्रोग्रम मुझ जित्ता वे प्रमात्मा यह पाई चराए कठा रखे भालशा बेंगुर्ची की मते होते हैं इंट्रनेट भी बंद कर देती है सरकार क्या कहेंगे यह जो डीटिल इंडिया का नारा प्रदानमंत्री ने दिया था आप देख रहे हैं कि 10-12 दिन से जो इंट्रनेट बंद हुआ है जो पड़ाई बच्चों की कराब हो रही है जो भी सिस्टम बैंकों का और भी सारा नेट से चलता था वो खुद ही प्रदानमंत्री नारा देते हैं कि हम डीटिल इंडिया बनाना चाहते हैं जब उनके खिलाब को यवाज उठने लगती है तो यह नैट को बंद कर देते हैं यह बहुत ही निंदनिया है और देश का इसमें बहुत जादा नुक्सान हो रहा होता है यह तो एक अपने लिए एक चीज बना के रख ली सरकार ने कि जब फैदा हो तो उसको यूद कर लो जब उसके सरकार का नुक्सान होता है तो उसको बंद कर लो यह नहीं होना चाहिए यह बिल्कुल भी देश्वरोधी है जो देश्वरोधी लोगों को कह रहे हैं यह सरका सबसे पहले तो मैं अपने किसान अंदाता की तरफ से सभी को आज जोड़का नमस्कार करता हूँ ये किलाई बंदी और ये मोच्चे पती तो नहीं चलेगी सरकार की ताना साही नहीं चलेगी जब तक ये तेनों कानून वापिश नहीं लेगा अंदाता और मजदूर सब संग्ठन एक हो चुके हैं और इसमें ये कानून वापिश लेने पढ़ेगे ताही मिनने से कर्षान प क्रशी कानूनों का पूरे देश भर में किसान विरोध कर रहे हैं लेकिन सरकार काले कानूनों को रद नहीं करने की जीद पर अड़ी हुई है वहीं किसानों ने ऐलान किया था कि 6 फरवरी को देश भर में चक्का जाम रकेंगे और फिलाल हमा असत कुछ किसान मुझोद हमसे बासीत कर लेते हैं ही आज जो है क्रशी कानों के विरोध में चलते चक्का घंक किया हुआ है क्या थो मेद्ची दो सब्सक्राइब करोंगा। जिननों ने आ कर एक किसान की वाज उठाने का काम किया है यह यह अदकिото पर बैठा किसान वो उनको नहीं दखाई देता और अभी पिछले तीन चार दिन पहले जीन्द के अंदर किसानों का एक बहुत बड़ा जथा मलब पंचयत हुई है महा पंचयत वह भी उसको दिखाई नहीं पड़ी उसके बाद किसानों ने फिर यह चक्का जाम करने का फैसल में एक बात और मैं कहना चाहूंगा है मुदी जी आप इस बात को बड़े गवर से सुनों बड़े द्यान से सुनों अभी तो किसानों का एक तीन कनून का ही मसला है अभी दूसरा मसला और जागने वाला है जो किसान मजदूर एकता जिंदाबाद का नारा इकठा लगा हु आज तीन सो से लेकर के तीन सो चार सो पांस तोस तक की मजदूरी मिलती है एक मजदूर को लेकिन वो मजदूरी भी उसको महिने के अंदर सिर्फ 10 दिन या 15 दिन तक की होती है उसकी महिने के उस निकलती है तीन से पांस जार तक की उसके अंदर वो अपना परवार नहीं च है उनकी भी 500 से लेकर के 700 की मजदूरी है उनको भी मिन्य में वहीं दासफुंसे बात की मजदूरों के बारे में के एक नार्मल मजदूर की मजदूरी एक जार से लेकर के बारा सो पंदरा सो तक होनी चाहिए और दूसरा मजदूर किसान ये अपना टेकनिकल और मकैनिकल इन मजदूरों की मजदूरी पंद्रह सो से ले करके दोजार तको उनीची है ताके अपने बच्चों का ये पालन पोसन कर सकें ये अब आज भी आपके देश के अंदर उठे वाली है आज नहीं तो कल उठेगी जरूर आप जरा ये सोच के देखिए के आपके देश में बड़े बड़े बिजनसमेन जिन् अब ये खाली किसान मजदूर का ही संगर्स नहीं रह गया यह संगर्स आज 36 उभरावरी का उट्रह से इस तरह से किसानों ने दिल्ली में ट्रेक्टर मार्च निकाला था उसको लेकर बात्चीत कर लेते हैं 26 अनुवरी पर लाल किला कांड हुआ, किसानों की फजियत हुई और मुकद में दर्ज हुए, ट्रेक्टर भी जो है किसानों के इंपाउंड हुए हैं, क्या कहेंगे। लाल किले माज में जाव माज में नहीं जा सकता, और 26 अनुवरी दिन हैं, एंदोस्तान की फोजमा होती हैं, आप बली परकार जानते हो, लाल किला हम चीज नहीं है, एंदोस्तान की मान शान है, और उस आधनिया मोदी की अध्यक्षतावाले ने है, वह मंत्री की स्याप है, फिर बार बार किसान निवेदन करता है कि काले कानूर वापिस लो इनको अमन चैन से अपना काम करने दो नहीं तो आने वाले दिनों में चिंगार इतनी बढ़केगी कि सरकार के बेकाबू हो देगा सारा काम। किसानों का लगातर यही कहना है कि काले कानुनों को सरकार रद करें ताकि जो दिल्ली की तमाम जिमाए हैं वहाँ पर करीव ढ़ाई महिने से जो किसान बैटे हुए हैं वो अपने घरों को वापिस लोट सके किना बार, किसाने ग्का जाजवाः, किसान गघे बतीसान किसान किसान क्यांसे इस स्वाहद दे संदर्भाश का जाव्वी चाप्रा समय में आधा रहा इन्हातु कि उत्रे कह सोदांबाई विए यह जोड़ी ठीक्र उषिभी सिख्ण सुदांबाई कोल भर्ली थी जले कुषितिलर में दे अ झाल झाल